फ्रेंड्स मुझे मिल चुका है AN94 का स्किन और इलाइट पास यार तो बहुत ही सस्ति में मैंने निकल लेया ओनली 29 रुपिस का एक एरड्रॉप मैंने पर्सेश किया था यार सिर्फ उसी से मेरे सारे के सारे समान निकल चुके गाईज यार निकल चुके गाईज जो इनकुबलेटर में आया है और देखो मैंने कैसे पर्चेस किया गाईज पहले वाला जो यह दिवाली वाला आया था यार मेरे पास 300 डायमंड्स थे जो मैंने 29 रुपिस के एरड्रॉप से लिया था और इधर से मैंने क्या किया सारे के सारे इध इधर से मैंने टोटल 18 वाचर्स खरीद लिये ठीक है और मैंने काफी दिनों से टॉप अप नहीं किया था जिसका यह असर है गाईज देखो मैंने टू ब्लूप्रिंट्स एंड जो है 12 एविलेशन स्टॉन मेरे निकल चुका है एक एविलेशन स्टॉन मिल चुका था मेरे और यह सारी की सारी चीजा है इसलिए हो पाई है क्योंकि मैंने टॉप अप करना बिल्कुल छोड़ दिया है सिर्फ 29 रूपेज में मेरे को जो है लाइट पास मिल गया एड मेरे को एए न 94 का ओपी वाला स्कीन मिल चुका है अभी हम लोग इसको पर्षेस कर लेते हैं एड फिर हम लोग इसको ट्रेनिंग ग्राउंड में देखेंगे गाईस कैसा चलता है फूल आप लोग रिव्यू देने वाला हो अभी मेरा गैम्प्ले आप लोग देख लेना कि इस वाला एन 94 का जो है यार मतलब तबाही जैसा स्कीन है गाईस और बिल्कुल मैंने सस्ते में न निकालना चाहते हूं गाईस तो गरिना को डारेक्ट बोलो हैस्टैग नो टॉप आप जैसा आपन लोग लाइव श्रीम पर ट्रेंड चलता है गाईस तो 29 रोपेज का कैसा लगा आप लोगो जलवा गाईस मतलब 300 डायमंड ना सारी की सारी चीजा मिल चुके मुझे जो ज मुझे चाहिए था गाईस तो अभी देखो गेम प्ले गाईस चलो का की सबस्क्राइब प्ले जाईस तो बखने तो बॉले ना इगाईस तो बॉले जाईस चलो